आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जानने वाले हैं, समझने वाले हैं Reading स्किल के बारे में कि Reading स्किल क्या है, इसके टाइप्स क्या हैं, स्ट्रेटजीज क्या क्या हैं and pre and post-reading activities. तो वीडियो में इन सभी पॉइंट्स पर हम बात करेंगे, चर्चा करेंगे। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात करेंगे Reading स्किल के बारे में कि Reading स्किल क्या है। तो Reading skill contribute to a child's reading ability, कि पढ़ने का कौशल बच्चे की जो पढ़ने की जो क्षमता है उसमें योगदान देता है, उसको बढ़ाता है। Reading means reading the written material and understanding its meaning, कि Reading का मतलब क्या है कि जो लिखा हुआ जो मटेरियल है, ठीक है, उसको पढ़ना, उसको समझना, उसका अर्थ निकालना, यही तो Reading स्किल है। It is necessary to acquire meaning in the act of reading, कि पठन क्रिया में अर्थ ग्रहण करना आवश्यक होता है। ये नहीं कि सिर्फ आप पढ़ रहे हो तो सिर्फ पढ़ ही रहे हो, ठीक है। जब हम Reading स्किल की बात करते हैं, देखो यहाँ पे भी Reading अलग है, Reading का मतलब है पढ़ना, लेकिन जब हम Reading स्किल की बात कर रहे हैं, पढ़ना और पढ़ी हुई चीज का अर्थ निकालना, ठीक है, तब हम उसको कहेंगे Reading स्किल। उसको समझना कि जो आप पढ़ रहे हो है क्या, उसका अर्थ निकालना, उसको इवेल्युएट करना। This includes thing like identifying, understanding and evaluating script symbols, कि इसमें क्या-क्या चीज आ रही है, जो चिन्ह है, जो लिपि है, उनको पहचानना, समझना तथा मूल्यांकन, ये सारी की सारी जो चीज है Reading स्किल में आती है। तभी तो हम इसको Reading कह, अ, Reading स्किल कह रहे हैं। बस अगर Reading की बात करें तो Reading का मतलब है पढ़ना, ठीक है, फिर चाहे सही पढ़ो चाहे गलत पढ़ो जैसे भी, लेकिन जब हम Reading स्किल की बात कर रहे हैं ना, तो यहाँ पर सिर्फ पढ़ना ही नहीं रह जाता, पढ़ना, समझना, उसको इवेल्युएट करना, ठीक है, तो ये सारी की सारी चीजें इसमें आ जाती हैं। अब हम बात करते हैं the following things are included under reading skill की। जब हम Reading स्किल की बात करते हैं तो इसमें कौन-कौन सी चीजें आ जाती हैं। तो सबसे पहले identifying sound symbol by looking at them, की ध्वनि के प्रतीक वर्णों को देखकर उनको पहचानना। जब आप अपनी टेक्स्ट बुक लेते हैं तो उसमें जो भी आप वर्ड्स देखते हैं तो उनको देखना, उनको पहचानना, ठीक से पहचानोगे तभी तो पढ़ पाओगे। Reading by dividing words into meaningful units, की जो वर्ड है उनको अलग-अलग सार्थक शब्दों में बांटकर उसको पढ़ना। कई बार हम पढ़ने के लिए जाते हैं लेकिन हमें ठीक से वर्ड्स ही नहीं पता होते। हम जब आप कोई भी एक लाइन बोलते हैं तो अलग-अलग जो वर्ड्स होते हैं उनको सही तरह से जोड़कर ही आप एक लाइन बोल पा-, बोल पाते हैं। लेकिन अगर आप वो जोड़ ही नहीं पाते लाइन को ठीक, आप ठीक से बोल ही नहीं पाते, ठीक है, तो फिर आप पढ़ेंगे कैसे। Understanding the ideas of the material read, कि पठित सामग्री के विचारों को समझना। आप जो पढ़ रहे हो, आपने टेक्स्ट बुक उठाई, उसमें जो आप पढ़ रहे हो तो सिर्फ पढ़ना नहीं, उसको समझना कि लिखा क्या हुआ है, जो राइटर है वो बताना क्या चाह रहा है। Accepting the meaning of words according to the context, की संदर्भ के अनुसार शब्दों का भाव ग्रहण करना। जैसे हम, अ, चाहे इंग्लिश की बात करें, हिंदी की बात करें, अलग-अलग पॉइंट्स पढ़ते हैं, अलग-अलग स्टोरी पढ़ते हैं, ठीक है, अ, उपन्यास पढ़ते हैं, तो उसमें, अ, जो भी जब हम उसको पढ़ते हैं तो ये भी हमें समझना होता है कि जब जिस राइटर ने लिखा है तो उसका भाव क्या था, उसने ऐसा क्यों लिखा।
तो ये सारी चीजें इसमें आती हैं। इसके अलावा this is the best mean of individual development कि अगर हम इसके इंपॉर्टेंस की बात करें कि Reading स्किल के इंपॉर्टेंस क्या क्या है, इसका महत्व क्या क्या है, तो this is the best mean of individual development कि व्यक्ति के विकास का श्रेष्ठतम साधन है, क्योंकि इसके द्वारा हम अलग-अलग बुक्स पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, ठीक है। तो इससे क्या हो रहा है, हमारा जो नॉलेज है इन्हेंस हो रहा है, हमारी जो ज्ञान है उसमें वृद्धि हो रही है, तो हमारे विकास का श्रेष्ठतम साधन है। This is the key to acquiring knowledge की यह ज्ञान अर्जन की कुंजी है, क्योंकि पढ़कर रोजाना हम आ, मोबाइल में जो न्यूज़ होता है उसमें पढ़ते हैं, टीवी में आ, जो न्यूज़ आते हैं सुनते भी हैं, उसको पढ़ते भी हैं, ठीक है, लाइब्रेरी में जाके बुक्स पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं। तो इससे क्या है कि एक्वायरिंग नॉलेज की हमें ज्ञान की प्राप्ति हो रही है। It is needed in every area of life की इसकी जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में आवश्यकता पड़ती है। देखो अगर मान लो आपको पढ़ने ना आता हो तो आपकी लाइफ कैसी होगी, ठीक है, आपको यही नहीं पता चलेगा कि आ, 500 का नोट कौन सा है, 100 का नोट कौन सा है, ठीक है, ठीक से डेली एक्सपीरियंस में तो आप उसको जान जाओगे, ठीक है। और अगर आप मेट्रो में जा रहे हो, बस में जा रहे हो, तो कौन सी बस कहाँ जाएगी, कौन सी मेट्रो कहाँ जाएगी, आपको कैसे पता चलेगा। तो आप, आप बिना, अगर आपको पढ़ने नहीं आता होगा तो आप अपना मोबाइल कैसे यूज़ करोगे, आपको कैसे पता चलेगा कि आपको किसको कॉल करना है, किसकी कॉल आ रही है, ठीक है। तो अगर हम ये मान के चलें, ये देखें कि अगर हमें पढ़ने ना आता हो तो हमारी लाइफ जो है कितनी अधूरी है, उसके बिना तो हम अपने ठीक से सर्वाइव ही नहीं कर सकते। It is only through reading that the child becomes familiar with the entire world कि पठन के द्वारा ही हम पूरे दुनिया से परिचित होते हैं, ठीक है। ना आपने ना मैंने, पूरी दुनिया हमने नहीं घूमी, लेकिन हमने किताबों में पढ़ा, ठीक है, हमने समझा और हमें पूरी दुनिया के बारे में हमें पता है। तो इसी के द्वारा हमें पूरी दुनिया, उसके जो कल्चर है, जो सोसाइटी है, लोग हैं, उसके बारे में पता चलता है। Reading is helpful in attaining education की पठन शिक्षा प्राप्ति में सहायक है। The idea of school is incomplete without reading की पठन के बिना तो स्कूल की कल्पना ही की जा, नहीं की जा सकती, ना बुक होगी ना कुछ होगा, तो फिर पढ़ेगा क्या, कैसे पढ़ेंगे। पठन के द्वारा अशिक्षितों को भी लाभ पहुँचाया जा सकता है। देखो जिनको पढ़ना नहीं आता हो, ठीक है, आप उनको पढ़कर भी उनको चीज़ों को सुना सकते हो, बता सकते हो। और without reading skill one can neither become a good speaker nor a good writer. बिना ठीक से पढ़े, बिना चीज़ों को समझे ना आप एक अच्छे स्पीकर बन सकते हैं, ना एक आप अच्छे राइटर बन सकते हैं, ठीक है। अब अगर हम Types of Reading Skill की बात करें, पठन कौशल के प्रकार की बात करें, तो देखिए इसके अलग-अलग टाइप्स होते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें, जब हम पढ़ने की बात करते हैं, Reading की बात करते हैं, तो Reading अलाउड की लाउड Reading, ठीक है। तो क्लास में अक्सर आपने देखा होगा कि जो टीचर्स जो करवाते हैं Reading, एक आ, हम आ, चाहे पर्सनल Reading की बात करें, ग्रुप Reading की बात करें, आ, क्लास में अक्सर हम ये भी देखते हैं आप इंडिविजुअल भी पढ़ते हैं, ठीक है। और छोटी क्लासेस में देखा है तो आ, बच्चों को ग्रुप में भी पढ़ाते हैं, ठीक है। बच्चे पूरी क्लास में एक साथ एक ग्रुप में पढ़ते हैं ताकि उनकी आ, जो चाहे हम स्पीकिंग स्किल की बात करें अच्छी हो और बेहतर हो सके, और साथ ही साथ बच्चे ठीक से पढ़ सके, शब्दों को ठीक से पहचान कर सकें, शब्दों को ठीक से उसका उच्चारण कर सकें, उसको पढ़ सकें। तो पर्सनल Reading भी होती है जब हम इंडिविजुअल करते हैं, और ग्रुप Reading होती है जब ग्रुप में करते हैं, ठीक है। इसके अलावा धीरे धीरे जब हम बड़े होते हैं तो साइलेंट Reading भी हम स्टार्ट कर देते हैं, मतलब मन में पढ़ना। और मन में भी हम दो तरीके से पढ़ते हैं, डीप Reading और फास्ट Reading, ठीक है। डीप Reading जैसे आप मान लो आपका एग्जाम हो रहा है, ठीक है, आपने अपनी जो बुक्स है अलग अलग Language Acrossthecurriculum है, चाहे फिलोसफी की बात करें, आपने उसको उठाया और मन में उसको आपने पढ़ना स्टार्ट कर दिया, तो उसको आप आराम आराम से पढ़ते हो, ठीक है, बार बार पढ़ते हो। लेकिन जब हम फास्ट Reading की बात करते हैं तो जब हम न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, स्टोरी पढ़ते हैं, नोवेल पढ़ते हैं, तो उसको हम क्या करते हैं, उसको तेज़ी से हम पढ़ते हैं, उसको फास्ट पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं फास्ट Reading. फिर हम प्रूफ Reading की बात करते हैं तो प्रूफ Reading क्यों की जाती है, डिटेक्टिंग टाइपोग्राफिकल एरर्स, कि जब हम किसी बुक्स को, किसी टेक्स्ट को पढ़ते हैं तो इसके द्वारा हम उसकी जो गलतियाँ हैं, जो एरर्स है, उसका पता लगाते हैं। और स्पीड Reading, तो अक्सर इंक्रीजिंग Reading स्पीड की Reading स्पीड को, जो आपकी Reading स्पीड है उसको बढ़ाने के लिए इस तरह की स्पीड Reading करवाई जाती है। अब हम बात करते हैं Strategies of Reading कि पढ़ने की क्या-क्या रणनीतियाँ हो सकती हैं। तो देखिए रणनीतियाँ तो बहुत सारी हो सकती है बच्चों को पढ़ाने की, किन-किन तरीकों से बच्चों को पढ़ाया जा सकता है। तो देखो क्लास में हम क्या कर सकते हैं, शब्दों को पढ़ना और फिर शब्दों को जोड़कर वाक्य की संरचना करना। अक्सर आप क्या कर सकते हो कि बोर्ड पर आप कुछ शब्दों को लिख सकते हो, फिर बच्चों से कह सकते हो कि अच्छा इनको आप पढ़ो, ठीक है। और फिर आप बच्चों से कह सकते हो कि इन शब्दों को अलग-अलग शब्द आपने लिख दिया, आप इनको जोड़ो और इससे आप क्या करो, सेंटेंस बनाओ, वाक्य की रचना करो, ठीक है। Reading कॉम्प्रिहेंसिव एक्टिविटी की पढ़कर समझने वाली गतिविधि। अब क्या है कि पढ़ना और पढ़कर समझना, ठीक है, कि पढ़ो और इसमें क्या लिखा है आप बताओ। तो इस तरह से भी हम आ, क्लास में करवा सकते हैं। इससे क्या होगा, बच्चा ध्यान से पढ़ेगा, ठीक है। Getting children to do reading activities with their classmates, कि हाँ बच्चों को उनके सहपाठी संग पठन क्रिया करवाना, कि क्लास में क्या है कि बच्चों से बोलो कि आप अपने जो आपके जो क्लासमेट्स हैं आप इनके साथ पढ़ो। तो ये भी है कि मान लो एक को ठीक से पढ़ना नहीं आता, दूसरे को ठीक से पढ़ना आता, तो दोनों साथ पढ़ेंगे तो बच्चा क्या है एक दूसरे को भी ठीक से जो भी एरर से बताकर उसकी जो एरर है ठीक कर सकता है। इसके अलावा पढ़ने के लिए हम अगर मशीन की बात करें तो यहाँ पे चाहे हम आ, आ, जो क्लास में जैसे स्मार्ट बोर्ड हो, होते हैं तो वहाँ पे टीवी होती है, ठीक है, वहाँ पे स्मार्ट बोर्ड और इस तरह से है, प्रोजेक्टर है, तो इनकी इनका भी हम हेल्प ले सकते हैं, इनके द्वारा भी बच्चों को हम ठीक से पढ़ा सकते हैं, समझा सकते हैं। इसके अलावा कई जगह लैंग्वेज लैब भी होती हैं, तो उनमें वहाँ पे भी हम वहाँ पे जो टूल्स होते हैं उसका यूज कर सकते हैं और बच्चों की जो भी पढ़ने की जो एरर्स है, ठीक है, ठीक से पढ़ना, तो उनकी जो एरर्स को हम दूर कर सकते हैं, ठीक है, ख़त्म कर सकते हैं और बच्चों को ठीक से पढ़ना सिखा सकते हैं। इसके अलावा चिल्ड्रन सॉन्ग, तो जैसे नर्सरी राइम्स होती हैं, बाल गीत होते हैं, इसके द्वारा भी बच्चों को पढ़ने के लिए बोलना, ठीक है, धीरे धीरे जब बच्चा पढ़ने लगता है तो धीरे धीरे इस तरह की एक्टिविटी कराई जा सकती है। Reading आउट स्टोरी, कहानी पढ़कर सुनाना और आइडेंटिफाइंग the written letters कि जो भी लिखे हुए शब्द हैं उनको पढ़ना, उनकी पहचान करना, ठीक है, अक्षरों की पहचान करना, शब्दों की पहचान करना। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये सारी अलग अलग एक्टिविटीज़ करवाई जा सकती है जिससे बच्चों की जो Reading स्किल है वो और ज़्यादा इन्हेंस हो सकती है, ठीक है, बच्चे और अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं। अब अगर हम Process of Reading की बात करें तो देखिए पठन जो प्रक्रिया होती है, Reading जो होती है, ठीक है, इसका भी एक प्रोसेस होता है। The process of reading is the cognitive process of reading, understanding, assimilating, evaluating and remembering what is written in a text. की यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है, यहाँ पे पढ़ना, समझना, एसिमुलेटिंग, इवेल्युएटिंग एंड रिमेम्बरिंग, कि जो भी आप टेक्स्ट को पढ़ रहे हो, ठीक है, उसको पढ़ना, उसको समझना, उसको इवेल्युएट करना, उसको याद करना, इस सारी की सारी जो है चीज़ें हैं Process of Reading का पार्ट है। तो यहाँ पे तीन चीज़ें आती हैं, ठीक है, Process of Reading में तीन, इसको तीन अलग अलग स्टेप्स में इसको बांटा गया है। पहला है Pre-Reading Activity, दूसरा है थ्रू Reading Activity और तीसरा है Post-Reading की पढ़ने से पहले क्या क्या एक्टिविटी की जा सकती है, पढ़ने के दौरान और पढ़ने के बाद। तो एक एक करके हम बात करते हैं। देखिए सबसे पहले जब हम Pre-Reading Activity की बात करते हैं ना, तो आप बच्चों को कोई चैप्टर पढ़ाने जा रहे हैं, कुछ पढ़ाने जा रहे हैं, तो उससे पहले मेंटली बच्चों को हमें क्या करना है, तैयार करना है। आप बच्चों को बता सकते हो कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं और पढ़कर बच्चों को कैसे मजा आएगा, ठीक है। तो आप इस तरह से बच्चों को पहले से मेंटली मतलब मानसिक रूप से बच्चों को आप तैयार कर सकते हो कि आज हम पढ़ेंगे, आज जो हम पढ़ने वाले हैं इससे हम ये चीज़ें सीखेंगे, आपको बहुत चीज़ें सीखने को मिलेगी, आपको नई नई बातें सीखने को मिलेगी। तो इससे क्या होगा, बच्चा मानसिक रूप से तैयार हो जाएगा। तो this level help children to be mentally prepared for reading, कि इस स्तर पर बच्चा मानसिक रूप से पढ़ने के लिए पहले तैयार होता है। इस, ऐसा नहीं कि आप सीधा क्लास में जाके बुक्स ओपन करके पढ़ाने लगो, तो ऐसे में बच्चा मेंटली प्रिपेयर नहीं होता। लेकिन जब Pre-Reading Activity है कि हम पहले से प्लान करके जाते हैं कि किस तरह से Reading के लिए हम बच्चों को तैयार करेंगे, उससे रिलेटेड आप स्टोरी सुना सकते हैं, कोई कहानी सुना सकते हैं, कोई पोएम सुना सकते हैं, और इस तरह से बच्चा जब मेंटली प्रिपेयर हो जाए तो फिर आप पढ़ाना स्टार्ट कर सकते हैं।
फिर थ्रू Reading, अब जब बच्चा पढ़ना स्टार्ट कर दिया तो at this level the text is made to read to the student in different way, कि हम बच्चों को अलग-अलग तरीके से भी पढ़ा सकते हैं, हम बच्चों को इंडिविजुअली क्लास में पढ़ा सकते हैं, हम बच्चों को पूरे ग्रुप में पढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो ये थ्रू Reading एक्टिविटी है कि बच्चा क्लास में पढ़ेगा, कोई भी उसकी, अ, राइटिंग मिस्टेक होगी आप उसको ठीक कर देंगे, ठीक है। साथ ही साथ फिर लास्ट में आता है Post-Reading, पठन के बाद। अब मान लो पढ़ भी लिया तो अब उसके बाद क्या होगा, तो अक्सर आप देखते हो ना कि क्लास में जब भी कोई चैप्टर खत्म हो जाता है तो हम क्या करते हैं, हम उसका इवेल्युएशन करते हैं कि हमने उससे क्या सीखा, हमें उससे क्या-क्या चीज़ें समझ में आई। और मान लो वो चैप्टर खत्म होने के बाद भी हमें लगता है कि हमें समझ में नहीं आता, हम फिर से री Reading करते हैं, ठीक है, उसको हम फिर से पढ़ते हैं। तो it involves critical thinking and evaluation, जिसमें आलोचनात्मक सोच और मूल्यांकन शामिल है। At this stage student describe their understanding of the text of the chapter, कि इस स्तर पे विद्यार्थी पाठ के बारे में अपनी समझ का वर्णन करता है। इस स्तर पर यह निर्धारित करने में मदद मिलती है कि कहानी के बारे में आपकी जो प्रारंभिक भविष्यवाणी सही है कि यानी जो हमने बच्चों को शुरू में बताया था कि आपको पढ़ के बहुत मजा आने वाला है, बहुत कुछ सीखने वाले हैं, तो इसी स्टेज पे तो आप इस चीज को इवेल्युएट करते हो, क्या सच में बच्चों ने सीखा, क्या सच में बच्चों को मजा आया। तो इस तरह से हमने Reading प्रोसेस में देखा कि तीन एक, अ, इसके स्टेजेस हैं, पहला Pre-Reading, दूसरा थ्रू Reading और तीसरा Post-Reading, ठीक है। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।